नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, ठीक होंगे। तो आज हम बात करते हैं BSTC के बारे में। हम BSTC की सेकंड लिस्ट के भी बारे में बात करेंगे और हम BSTC की काउंसलिंग के बारे में भी बात करेंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि शिक्षा जगत से जुड़ी तमाम अपडेट आप जल्दी से जल्दी पा सको। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को बिना किसी देरी के। तो देखिए दोस्तों, ये नया अपडेट आया है ऑनलाइन काउंसलिंग में पंजीयन एवं संस्था विकल्प चयन हेतु संशोधित काउंसलिंग कैलेंडर के संबंध में। ये पंद्रह तारीख दिसंबर को आया था। तो देखते हैं इसमें अंदर क्या बताया है, क्या नहीं बताया है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यह विज्ञप्ति पंद्रह दिसंबर को जारी हुई थी। अभ्यर्थियों के लिए महत्वपूर्ण सूचना है। तो इसमें क्या बताया देखिए दोस्तों, प्री डीएलएड परीक्षा 2021 के परिणाम उपरांत दिनांक तीस नौ इक्कीस से सत्रह दस इक्कीस तक प्रथम चरण हेतु पंजीयन एवं संस्था विकल्प के चयन के लिए काउंसलिंग कैलेंडर जारी किया गया था। तत्पश्चात 28 से 28 दस से 30 नवंबर तक प्रवेश हेतु ऑनलाइन रिपोर्टिंग की सुविधा दी गई थी। लेकिन माननीय उच्च न्यायालय के निर्णय के अधीन एवं शासन द्वारा जारी आदेशों के अनुपालना में सत्र 2021-22 में प्रवेश के लिए निजी निजी अध्यापक शिक्षा संस्थानों को काउंसलिंग में सम्मिलित हेतु निर्देश मिलने के उपरांत प्रथम चरण का संशोधन काउंसलिंग कैलेंडर नियमानुसार जारी किया है। तो दोस्तों इसमें यह बताया गया है कि BSTC के लिए नई कॉलेज को बढ़ा दिया गया है। इसमें कई सारी नई कॉलेजों को मिला मिलाया गया है और आपको खुशी होगी कि यदि कॉलेज मिलाई गई है तो ज़रूर से ज़रूर आपको सीट भी बढ़ेगी। तो दोस्तों कम से भी कम नहीं तो दस या पंद्रह कॉलेजों को मिलाया गया होगा और आपके लिए दो से तीन हज़ार तक सीटें बढ़ने वाली है। तो जिन्होंने भी फर्स्ट काउंसलिंग करवाई थी उन्होंने तीन हज़ार रुपये का भुगतान कर दिया था। तो उनके मैसेज आ रहे थे कि सर क्या हमें वापस तीन हज़ार रुपये का भुगतान करना पड़ेगा या नहीं करना पड़ेगा। तो वो भुगतान केवल नए अभ्यर्थियों के लिए होगा, जिन्होंने पहले काउंसलिंग करवा दी है उनके लिए कोई भी भुगतान नहीं जमा करवाना पड़ेगा। केवल नए जिन्होंने काउंसलिंग नहीं करवाई थी उनके लिए तीन हज़ार रुपये का भुगतान रखा गया है।
इसलिए पुराने जो मतलब पहले काउंसलिंग करवा चुके हैं उनके लिए किसी भी प्रकार का भुगतान नहीं करना पड़ेगा। तो जो भी विद्यार्थी फर्स्ट लिस्ट में काउंसलिंग नहीं करवा पाए उन उनके लिए ये गोल्डन मौका है और ऐसे गोल्डन मौकों को हाथ से नहीं जाने देना चाहिए। तो आप जल्दी से जल्दी काउंसलिंग करवा सकते हैं। तो दोस्तों, ये 20 दिसंबर से 30 दिसंबर तक विद्यार्थी अपनी काउंसलिंग करवा सकते हैं पुनः, जिन्होंने पहले नहीं करवाई है। और दोस्तों, इसमें साफ-साफ बताया गया है कि पूर्व में विकल्प लॉक कर चुके सभी विद्यार्थियों को सूचित किया जाता है कि उनके द्वारा लॉक किए गए विकल्पों को पुनः अनलॉक किया जा रहा है। उक्त विद्यार्थियों को अधिकृत वेबसाइट पर जाकर नए अध्यापक शिक्षा संस्थानों को जोड़ते हुए विकल्प संशोधन की सुविधा दी जा रही है। तो दोस्तों, जिन्होंने फर्स्ट बार लॉक किया था वो वापस से इसको लॉक करेंगे और अपनी कॉलेज वापस भर सकते हैं। जिन्होंने ऑल राजस्थान नहीं किया था वो ऑल राजस्थान भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी इस वीडियो की जानकारी। कैसी लगी आपको जानकारी? उम्मीद करता हूँ अच्छी लगी होंगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं एक और अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।